मलबार हिल पूलिस टेशन एरिया में तानिया हाइट्स बिल्डिंग के बीसवे मजले पर बाराद मार्च को शाम को साथ बजे जोतिशा नामकी 67 एर की जेश्ट महिला मुरुत पाई गई मुरुत दिखने के बाद गला गोट के उसका खून किया गया ऐसा प्रतीत हुआ मुरुतक के पती की तक्रार पर कलम 302 तरद गुना दाकल हुआ उसी घर का नोकर कनाया कुमार संजे पंडित वहां से फरार था और गटना के समय वही अकेला मुरुतक के साथ था यह घटना एक जेश्ट नागरिक की हत्या का था सेंसेशनल यह गुना था इसलिए जोन टू और पॉर्ट जोन के 15 इंविस्टिकेशन टीम बनाए गई परार आरोपी के रिलेटिवस उसके मित्र उसके परिचित इन जगह पर तादकाल टीम रवाना की गई रेलवे स्टेशन बस स्टेंड जहां आरोपी जा सकता है वहाँ पर टीम रवाना की गई टेक्निकल एनलिसस के आधार पर और बाकी इनफोर्मेशन पर आरोपी को बूसावल से कल शाम को ताबे में लिया गया आज सवेरे मलबारील पॉलिसेशन में आरोपी को लाया गया है और हमारे इस तपास में भुसावल रेलवे, जी आरपी, आरपी अफ और जलगाव जिल्लप पुलिस ने हमें मदद की है आज आरोपी को दोपर को कोट में रिमान के लिए हजर किया जाएगा और आगे का तपस किया जाएगा यह आरोपी का बैकड़ाउन क्या है यह कहां करने वाला है यह आरोपी जो है वो गाव करूना शिल्ला सीतामडी बिहार राज्यका है उसकी उमर 19 साल है उसका क्रिमिनल बैग्राउन है क्या इस बारे में आभी हम वहाँ पर तपास करेंगे इस घर में जो काम पर लगा था वो एक दिन पहले ही काम पर लगा लगाया था और इस माध्यम से वह सभी को फिर एक बार कहना चाहूंगा जो मुंबई के नागरिक है कि घर में नोकर रखने से पहले उसका कैरेक्टर वेरिफिकेशन चारित्रे पढ़तानी करना जरूरी है त अभी तक प्राब जानकारी के अनुसार आरोपी घटना स्थरल पर भी आकेला था तो अभी तक प्राब जानकारी के अनुसार इसमें रख एक ही है फिर भी पोलिस कस्टेडिदी रीमाड मिलने के बाद आधिक इन्विस्ट्रिक्शन किया जाएगा कि एक दिन पहले इसने काम शुरू किया था तो क्या इसका कोई ऐसा था कि इसे लूट करें वहां से परार होना था इसे परपस से उस नौकरी के लिए नौकर का काम उसे जॉइन किया आरोपी को हमारे पास आये हुए अभी दो घंटे ही हुए है इन सभी सवालों का जवाब आरोपी का पॉलिस कस्टिडी रेमान मिलने के बाद हम लेने की कोशिश करेंगे और आगे हम इस बारे में कुछ जान करें मिलने तो हम बताएंगे घर में जो भी सीसी टीवी था उसका हमें फायदा यह हुआ कि उस समय गटना के समय मृतक और नौकर यह दू ही थे इस कहलो कोई नहीं था और इससे हमें लीड मिलाएं जो इन्फोर्मेशन हमें मिली है जो आरोपी का वहां से जाने का समय वो तीन बज़े का है और हमें शांको साथ बज़े इन्फोर्मेशन मिली